जब हम शब नेपोटिस्म सुनते हैं और नेपोटिस्म इंडस्ट्री में कहां से आया इसकी हिस्ट्री कांगाली जाती है तो हमें करन जोहर के कॉफी विद करन का वो एपिसोड याद आता है जिसमें कंग्निया रनौत गई थी और जो लोग तुम्हारे साथ के हैं उन्ही को आगे बढ़ने का चांस देते हो या एक्चर और कोई नहीं बलकि जॉन इब्राहिम है जी हाँ जॉन इब्राहिम का अब एक विडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो कॉफी विद करन शो का हिस्सा बने नजर आ रहे है और उन्होंने करन जोहर को मुँपर कहा कि तुम क्लैनिश हो सिर्फ अपने क्लैन के लोगों को ही आगे बढ़ाते हो एक्चली जॉन ने करन को ये जवाब उस बात पर दिया था जब करन ने जॉन से पूछा कि आमिर सलमान शारो तीनो खांस में से आप किस खान को खान ओफ ओल सीजन्स मानते हैं इस पर जॉन इब्राहिम ने करन जोहर को मुँपर जवाब देते हुए कहा था कि तुम बहुत क्लैनिश हो क्यों हमेशा खांस की ही बात करना क्यों तुम्हारे सवालों के अंदर कुमार्स या अजय देवगन नहीं है जॉन इब्राहिम ने आगे कहा कि अजय देवगन ने बिगिस हिट्स दी है फिर भी उनका नाम इसमें नहीं इसके जवाब में करन जोहर उलज गया और करन जोहर कहने लगा कि तुम तो बहुत ज़ादा confusion create कर रहे हो जॉन ने आगे कहा कि वाकई में तुम clannish हो इस पर करन जोहर कहते हैं कि ठीक है मैं clannish हूँ लेकिन तुम fraternity के flag bearer बन रहे हो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कुछ इस सरह से करन जोहर ने situation को handle किया था लेकिन 2011 की ये बात है जॉन इब्राहिम ने करन जोहर की दोस्ताना में काम किया था और उसके बाद ही करन जोहर के शो में जॉन इब्राहिम को बुलाया गया था और तब जॉन इब्राहिम ने मूँ पर करन जोहर को जो बात बोली वो बात में आगे चलकर कंगना ने भी बोली हाला कि कंगना ने तब बोली जब सोशल मीडिया अपने पीक पर था और कंगना की बात का बतंगर बन गया वर्ना जॉन इबराहिम ने भी वही सेम बात बोली थी जो कंगरा ने बात में बोली हाला कि जौन इबराहिम का करन कुछ कर नहीं सके क्योंकि जौन इबराहिम बाते मुझ से कम और अपने मसल्स से जादा करते है